आज की वीडियो की बात की जाए तो ये वीडियो आपकी लाइफ पर काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव इंपैक्ट डालने वाली है, क्योंकि जो बातें मैं करने वाला हूँ ना, शायद हो सकता है अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो तो आपके अंदर भी ये कमियां आ रही हों और कैसे उन कमियों को हम सॉल्व कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट कुछ भी नहीं होता। अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं भी अभी हंड्रेड परसेंट इन सभी कमियों को पूरा नहीं कर पाया, बट फिर भी कोशिश करता हूं कि जो काम मैं कर रहा हूं उसके अंदर जो मेरे पीछे के एक्सपीरियंस हैं, जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, उनको प्रॉपरली इंप्लीमेंट किया जा सके। आप कहेंगे ऐसी क्या बातें हैं, ध्यान दो, मार्केट में जब काम करने के लिए हम लोग आते हैं ना, तो प्रॉब्लम ये नहीं है कि पैसा कमाना है, प्रॉब्लम ये है कि पैसा कैसे कमाना है। मार्केट में इतने सारे ऑप्शंस होने के कारण हम लोगों को पता ही नहीं चल पाता कि हमारे लिए कौन सी चीज बेस्ट होने वाली है। और जब तक ये बातें पता लगती है ना दोस्तों, तब तक हमारा बैंक बैलेंस इतना ज्यादा खाली हो जाता है और जो पैसा गया है उसके कारण जो इमोशनल जो प्रेशर हमने सहन किया, उसके कारण हमारे माइंड में एक पिक्चर बन जाती है कि शेयर मार्केट से पैसा कमाना तो भाई मोटी पार्टियों का गेम है, हमारे बस की बात नहीं है। जबकि ऐसा नहीं है। अगर एक इंसान प्रॉपर तरीके से काम करता है, दो से चार लाख रुपए के फंड के साथ भी काम करता है, तो महीने के टेन टू ट्वेंटी थाउजेंड निकालना कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं होता। बट मुद्दा है निकालना कैसे है, किस तरीके से काम करना है, क्या-क्या उसके अंदर कॉन्सेप्ट समझने जरूरी हो जाते हैं। आइए एक बार इन पर डिस्कशन कर लेते हैं। एंड आई विश ये वीडियो काफी ज्यादा पॉजिटिव इंपैक्ट डालेगी उन लोगों के ऊपर जो फोरेक्स इंटरनेशनल या फिर नेशनल या फिर स्टॉक मार्केट कहीं पे भी काम करते हो। ट्रेडिंग के अंदर ये सभी रूल्स आपको पता होने चाहिए, तभी आप यहां पे एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर काउंट होंगे। और कोई भी ट्रेडर 100% प्रॉफिटेबल नहीं होता। अगर उसकी ट्रेड 70 टू 80% भी करेक्ट चली जाती है, देन उसका फाइनल प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट काफी ज्यादा ग्रीन आ जाता है। इस कारण उसको प्रॉफिटेबल ट्रेडर बोला जाता है। इस बात को क्लियर कर लीजिए। आइए शुरू करते हैं टॉपिक को कि क्या-क्या चीजें होनी चाहिए जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। सबसे पहले बात करें तो भाई अमीर बनने की इच्छा, समझ रहे हो, रिच बनने की कह सकते हो डिजायर क्या है, क्यों बनना चाहते हो, रीजन पता होना चाहिए कि मैं क्यों पैसा कमाना चाहता हूं। बहुत सारे लोगों के पीछे प्रॉब्लम्स होती हैं कि भाई उनको फाइनेंशियली इश्यू आए जिसके कारण उनकी फैमिली में कोई उनको सपोर्ट नहीं करता, या वो कहीं पर दूसरी तरीके की लाइफ जीना चाहते हैं, पैसा ना होने के कारण वो उस पर्टिकुलर जगह पर, उस पर्टिकुलर ट्रैप के अंदर फंसे हुए हैं कि वहां से निकल ही नहीं पा रहे हैं। तो आपके पास में सबसे पहले एक ऐसा टॉपिक होना चाहिए जिसके अंदर आप बोल सकते हो कि मुझे पैसा क्यों कमाना है। भाई मान लो मैं हूं, मैं बोलने लगूं मुझे पैसा क्यों कमाना है, मुझे पैसा इसलिए कमाना है क्योंकि मैं फाइनेंशियल फ्रीडम चाहता हूं। जब भी मैं कहीं पर जाऊं तो मुझे पैसे के बारे में सोचना ना पड़े। कॉमन सी बात आती है, अगर किसी होटल में जाता हूं तो मुझे वहां पे बिल चुकाने से पहले वहां पे पैसे ना गिनने पड़े कि कितने का मैंने खाना खाया, जो मेरा मन है वो मैं खा पाऊं, या फिर मैं जहां पे भी जाकर जो करना चाहता हूं वो कर पाऊं और मेरा पैसा मेरा पैसा मेरे पैसे को कमाने में मदद करे और उस पैसे का एक पर्टिकुलर परसेंटेज मैं अपनी लाइफ को अच्छा बनाने में मदद कर पाऊं। मेरा मेन फोकस ये है। हो सकता है आपका कुछ और हो कि आपको बहुत अच्छी गाड़ियां लेनी है, आपको बहुत अच्छी घड़ी पहननी है, आपको बहुत अच्छे कह सकते हो जगह पर घूमने जाना है। तो पहली चीज रिच बनना है तो बनना क्यों है? और दोस्तों इसमें शर्माने की कोई भी बात नहीं है। जितने भी अमीर लोग होते हैं उनको इस चीज का आंसर बहुत ही क्लियरली पता होता है कि भाई मैं अपनी लाइफ मस्त तरीके से जीना चाहता हूं। सबको पता है कि 70 टू 80 ईयर्स तक आते आते इंसान के सारे के सारे कह सकते हो सपने टूटने चालू हो जाते हैं। तो उससे पहले अगर हमें पूरी चीजें करनी है तो हमारे पास में क्या होना चाहिए? पैसा। ये पैसा साथ में तो नहीं जाएगा, बट जब तक ये यहां पर हमारे पास रहेगा तो दुनिया में हमारा काम आसान कर जाएगा। इस बात को बिल्कुल क्लियरली समझ लेना चाहिए। और जितने भी लोग वीडियो देख रहे हैं ना, पहले अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करो कि पैसा कमाना बुरी बात नहीं है, बुरी बात है पैसे को यूज कैसे करते हैं, किस तरीके से पैसा कमाया गया, ये बातें ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। क्लियर? इस बात को समझ लेना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब दूसरी चीज है जो हमें इमोशनली कह सकते हो स्टॉक मार्केट में काम करते हुए समझनी है और उसको प्रॉपरली देखना है कि मैं किस कैटेगरी में काउंट होता हूं। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि भाई मैं जो है पहले कैसे काम करता था, मेरी पुरानी वीडियो देखोगे, अब मैं कैसे काम कर रहा हूं, चेंजेस क्यों आए? क्योंकि मुझे ये जो था ना लाइक फियर ऑफ losing, आप कहोगे ये कैसे? भाई ये जो पैसे को जाने का डर है ना, ये अगर आपका कम हो गया, रीजन कब होगा ये कम? जब आपके पास में पैसा तो हो बट उस पैसे का एक लिमिटेड अमाउंट आप यूज करें किस चीज में जो सच में आपको प्रॉफिट कमा कर दे। मैं यहाँ पे ऐसे ऐसे लोगों को देखता हूं जो कि 10 लाख रुपए लेकर आते हैं और 10 लाख रुपए लाकर सीधा सीधा 200 लॉट्स कम नहीं होते, यहां पर ट्रेड डालते हैं और पूरी तरीके से गैम्बलिंग करते हैं। गैम्बलिंग कैसे बोल सकते हो? उनको ना तो ये पता कि उन्होंने एंट्री किस लॉजिक पे की, ना उनको ये पता कि मैं एग्जिट कहां करूंगा। ऊपर जा रहा है प्रॉफिट हो रहा है, अच्छी बात भाई ठीक है, नीचे जा रहा है नुकसान हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं, पैसा बहुत, वो वाला कॉन्सेप्ट अगर यूज करोगे तो खत्म, सब खत्म। तो हमें पहले तो ये आइडेंटिफाई करना जरूरी है कि हमारा लॉस कितना होना चाहिए, हमारे प्रॉफिट्स कितने होने चाहिए। लोग इस चीज को समझना पसंद नहीं करते क्योंकि ये वाली चीजें ना लोगों को आखिरी में देखना पसंद है कि ट्रेड कर ली, करने के बाद में रिजल्ट्स क्या आया अब देख लेते हैं। एक्चुअल में उल्टा होता है। आज के समय में अगर आप मार्केट में काम करना चाहते हो तो आपका बेस्ट अपॉर्चुनिटी काउंट होने वाली है, क्योंकि हर फील्ड का एक बेस्ट टाइम होता है। क्यों? क्योंकि लोगों के पास में उस समय तक उतनी नॉलेज नहीं होती और पैसा नहीं होता, और जिस पे पैसा होता है उसमें नॉलेज नहीं होती, और नॉलेज आ जाने के बाद में फिर पैसा नहीं बच पाता। ये मेन प्रॉब्लम देखी गई है जब हम बात करते हैं कि पैसे के लिए डर, कि पैसा लूज हो जाएगा हमारा, भाई मार्केट में सब कुछ खो जाएगा। ऐसा नहीं है। अगर आप मार्केट में प्रॉपर तरीके से काम करते हो, रिस्क मैनेजमेंट के साथ काम करते हो, देन डेफिनेटली आपको ये चीजें पता लग जाती है। मेरे जितने भी क्लाइंट्स हैं मैं उनको बार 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 क्या बोलता हूं कि ऑप्शन बाइंग नहीं करनी, ठीक, ऑप्शन सेलिंग जरूर करनी। क्यों करनी? क्योंकि अमीर लोग जो 10% लोग पैसा कमाते हैं वो यहां से पैसा कमाते हैं, 90% जो पैसा गवाते हैं यहां पे गवाते हैं। अब इतनी सारी पिक्चर क्लियर होने के बाद भी अगर हम बेवकूफी करें कि हम तो ऑप्शन बाइंग ही करेंगे, आप कहोगे यार तुम ऑप्शन बायर के इतने खिलाफ क्यों हो, कोई पर्सनली दुश्मन कुछ ऐसा कुछ है? जी नहीं, मुद्दा है मैथ, सिंपल सी बात है। मुझे मैथ पसंद है, जबकि मेरे मैथ में कोई मैं टॉपर नहीं हूं, बट इतना मैथ तो मुझे पसंद है कि मुझे दिख रहा है कि 66% चांस है कि मैं यहां हार जाऊंगा और यहां मेरे 33% चांस है कि मैं यहां हार जाऊंगा। तो कॉमन सी बात है, मुझे इतना मैथ तो आता है कि मैं इसको नहीं करूंगा जहां हारने के चांस ज्यादा है, मैं वो काम करूंगा जहां हारने के चांस कम है। बात खत्म। ये केवल एक फिफ्थ क्लास का स्टूडेंट भी समझ सकता है कि भाई कहां पे मुझे काम करना चाहिए। बट क्यों यहाँ पे किया जाता है, रीजन है बड़ा सिंपल सा, वहां पे लूज जो मनी होगी ना वो आपको पहले ही बता दिया जाता है कि इतना ही हो सकता है, जबकि यहां आपको दोनों चीजें बता दी जाती है कि इतना जाएगा इतना आएगा। मैं बार बार क्यों आपको ऑप्शन सेलिंग की तरफ मोटिवेट करता हूं, बड़ा सिंपल सी बात है, मैं नहीं चाहता कि कोई भी इंसान ऑप्शन बाइंग करके बेवकूफ़ी करे और अपना पैसा, मेहनत से कमाया हुआ पैसा बिना रीजन के गवा दे। मार्केट में अगर आपने एंट्री की है और आपको पता है मैंने एंट्री इस जगह पे की थी, ये लॉजिक था, एग्जिट की इस जगह पे एग्जिट किया, ये लॉजिक था, तब मैं मानता हूं कि आपके स्टॉप लॉस टच हुए, आपको नुकसान हुए, अच्छी बात है, वहां पे आपने कैलकुलेशन की, वहां पे आपको पता है कि मेरा पैसा क्यों गया और क्यों आया। बट अगर ऐसी जगह पे काम करोगे जहां पे पहले ही पता हो कि जाने के चांस भी हाई हैं, जाएगा कितना, इतना जाएगा, पहले से सब कुछ पता है, आपको पता है कि इस चीज की मौत है, इतने दिन के अंदर आप फिर भी उसमें काम करोगे, तो यहां पर यह चीज जरूरी हो जाती है समझना। बहुत ध्यान रखो, पैसे को खोने का जो डर है ना वो होना भी चाहिए और नहीं भी होना चाहिए। आप कहोगे यार कैसी बात कर रहे हो, होना भी चाहिए का मतलब कि आपको इतना तो पता हो कि जो पैसा जा रहा है वो क्यों जा रहा है, ठीक। और नहीं होने का मतलब यह है कि लॉसेस भी होते हैं, इस बात को ध्यान रखो। कोई भी ट्रेडर 100% प्रॉफिटेबल ट्रेडर नहीं होता, ऐसा कभी होता भी नहीं है। जहां तक मैंने अब तक लोगों से बात की है, मैं खुद की भी बात करूं तो अगर मेरी 70% ट्रेड भी पॉजिटिव चली जाती है, नॉर्मली हम लोग करेंसी में काम करते हैं तो क्या होता है कि कभी-कभी कोई ट्रेड मान लो मैंने आज इसको बाय किया तो हो सकता है वो वहां से ब्रेक करके नीचे अपने नेक्स्ट सपोर्ट पे चली जाए, और मैं नहीं चाहता कि उसको एवरेज करूं या फिर वहां पे काउंटर ट्रेड लूं, तो मैं क्या करूंगा, 2-4 दिन 10 दिन पड़े रहने दूंगा ट्रेड को, तो क्या होगा वो आते आते धीमे धीमे अपने लेवल पे आएगी, जो मेरा टारगेट है वो मुझे मिल गया, मैं बाहर। तो ऐसा होता है, इस कारण एक्यूरेसी ग्रो हो जाती है। बट अगर हम निफ्टी बैंक निफ्टी की बात करें तो वहां पर अगर आपकी एक्यूरेसी 70% आ जाती है ना, तो एक बहुत अच्छे प्रॉफिटेबल ट्रेडर काउंट होती है। और जितने भी ट्रेडर आप यूट्यूब पे देखते हो ना, एक्चुअल में उनसे भी ज्यादा अच्छे अच्छे और प्रोफेशनल ट्रेडर ना वो हैं जो कि सामने आते ही नहीं है। रीजन बड़ा सिंपल सा है, उनका कहना यह है कि हमें अपने पैसे से काम कराना है, बात खत्म। वो काम करना भी नहीं चाहते, ये बात भी सच है, और बहुत ही अच्छे अच्छे ट्रेडर होते हैं। तो हमें इस चीज़ को भी ध्यान रखना है कि हमारा जो पैसा खोने का डर है ना, उसको बना के भी रखना है एक लिमिट तक। हाँ, ये नहीं कि लॉसेज होते जा रहे हैं होते जा रहे हैं और बस बैठे हैं, डर ही नहीं लग रहा जी, क्यों नहीं लग रहा जी, हमने तो सुना था कि डरना नहीं चाहिए पैसा कमाने गंवाते हुए। ऐसा नहीं है, स्टॉप लॉस लगाना बहुत ज़रूरी हो जाता है, अपने आप को आइडेंटिफाई करना ज़रूरी हो जाता है कि मैं स्विंग ट्रेडर हूँ, पोजिशनल ट्रेडर हूँ, या मैं किस तरीके से काम करता हूँ, ठीक है। उसी के साथ में ये भी चीज़ पता होनी चाहिए। नेक्स्ट जो मुझे एक टॉपिक लगा काफ़ी इंपॉर्टेंट, जिसको बोल सकते हो कि हमें पता होना चाहिए कि हम राइट कितने टाइम होने वाले हैं।
कहां पर हम सही हैं और कहां पर हम गलत हैं। अगर ये चीज आप सीख जाते हो, देखो दोस्तों अभी की कंडीशन में अपनी बताऊं ना, अगर आपको रियल लाइफ में, तो अभी का सीन ऐसा है कि मुझे पता है कि ये चीज गलत है, ये इंसान गलत चीज बोल रहा है, बट कभी-कभी क्या होता है मैं उसको बोलता ही नहीं हूं, मैं उसको बोलता हूं भाई तुम सही हो ना, जी तुम सही हो। रीजन बड़ा सिंपल सा है, क्योंकि हम किसी इंसान की लाइफ ना तब तक चेंज नहीं कर सकते जब तक वो खुद नहीं चाहता। मैं ये बात कई बार बोलता हूं क्योंकि ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी। क्यों? मैं चाहता हूं मेरी लाइफ चेंज हो, तभी तो मेरे पास कह सकते हो यूनिवर्स मुझे पॉजिटिव इंपैक्ट देगा ना कि भाई तू कुछ अच्छा कर रहा है। अब अगर आप पहले से ही सोच रहे हो कि भाई मैं सही नहीं हूं, मैं मार्केट में काम करने आ रहा हूं, मैं सही नहीं हूं क्योंकि मेरे तो बाप दादाओं ने कभी नहीं किया, तो मैं कैसे कर सकता हूं। अगर ये मेंटलिटी लेकर आप मार्केट में उतरोगे ना तो प्लीज मत उतरो, क्योंकि मार्केट आपके लिए नहीं है। अगर आप वही ट्वेंटी थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड, ठीक, ये वाली जॉब करके खुश होना, तो इसमें कोई भी बुराई नहीं है। इस बात को क्लियर कर लो। लोग आपको कहेंगे कि ऐसा है वैसा है, नहीं जी, आप उसमें सेटिस्फाइड हो ना, बात खत्म। आपको मारुति 800 पसंद है, अच्छी बात है, आपको वो खुश हो तो उसमें खुश रहो। खुशी होने के लिए ये नहीं कि मुझे मर्सिडीज में बैठना है, मुद्दा है जिस चीज में हम सेटिस्फाइड है ना, बस वही हमारे लिए खुशी काउंट होती है। तो हमें ये बात भी पता होनी जरूरी है कि कब हम सही हैं और कब हम गलत हैं। अगर आपको दिख रहा है कि आपको अपॉर्चुनिटीज मिल रही हैं और उन अपॉर्चुनिटीज को आप यूज नहीं कर रहे हो, देन आप वहां पे गलत हो। और अगर आपको अपॉर्चुनिटीज ही नहीं मिल रही है, मैं ऐसे लोगों को जानता हूं जो कि गांव देहात में रहते हैं, वहां से मुझे मैसेज करते हैं और मैसेज करने के बाद में कहते हैं सर कॉल करने के लिए भी मुझे घर से बाहर निकलना पड़ता है क्योंकि हमारे घर के अंदर सिग्नल नहीं आते प्रॉपरली, इतना दूर देहात गांव से मैसेज में बातें होती हैं। तो आप समझ सकते हो करने वाले के लिए वो गांव भी एक करने की जगह है, ना करने वाला रोना रो सकता है। मेरा एक क्लाइंट ऐसा है जो अपने घर में लड़ा किस चीज के लिए कि घर में जो इलेक्ट्रिसिटी लाइक इन्वर्टर लगा हुआ है, उनके यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम हुई तो उन्होंने बोला कि इन्वर्टर यूज नहीं होगा, क्यों? मुझे दिन में अपने सिस्टम को चार्ज करना पड़ता है और मुझे मार्केट को देखना है क्या होता है। तो आप समझ सकते हो करने वाले के लिए क्या चीज सही है उसको आइडेंटिफाई करना बहुत ईजी है, और ना करने वाले के लिए कि भाई मुझे करना नहीं है तो उसके लिए कुछ भी सही नहीं होता। आप अपने आप को आइडेंटिफाई करो कि आप किस कैटेगरी में काउंट होते हो, कि करना क्या चाहते हो, मार्केट में काम करना चाहते हो, किस तरीके से करना चाहते हो, क्या आपके पास सोर्सेज हैं, उनको कैसे रिसोर्सेज में चेंज किया जा सकता है। ये चीजें सारे डिसीजन आपको ही लेने पड़ेंगे, ये आपको कोई दूसरा आकर नहीं बताने वाला। हो सकता है आपके पास में केवल एक छोटा सा मोबाइल हो और एक इंसान दूसरा है जिसके पास दो दो चार चार लैपटॉप रखे हुए हैं, वो उनको यूज ही नहीं कर पा रहा और वहां पे वो उस इंसान को कुछ है ही नहीं तो वो सोच रहा है मैं क्या करूं। वो इंसान इस कारण काम नहीं कर रहा क्योंकि उस पर ये चीजें नहीं है, और ये इंसान इसलिए काम नहीं कर रहा क्योंकि उसकी वैल्यू नहीं है उसको। तो ये चीज आपको क्लियर कर लेनी चाहिए। अब उसके बाद एक और चीज आती है जो मुझे टॉपिक दिखाई दिया कि हमारे अंदर क्या चीजों की कमी हो जाती है।
यहाँ पे अगर हम बात करें तो discipline की बात करें तो वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है और ये अभी भी मेरी लाइफ में भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है और आपकी लाइफ में भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता होगा। मैं हमेशा फोकस करता हूँ दोस्तों कि मैं कम से कम समय के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें प्रोड्यूस कर पाऊँ। किस तरीके से अगर मुझे काम करना है तो मुझे इस तरीके की स्ट्रैटेजीज यूज़ करनी पड़ती है कि भाई मेरे सारे काम सबसे पहले मैं सबसे जब कह सकते हो सबसे जो इंपॉर्टेंट वर्क होगा वो करूँ, उसके बाद में अपनी लिस्ट क्रिएट करके रखूँ कि मुझे ये सारी चीज़ें करनी होती है। एंड आज के समय में कह सकते हो discipline लाने के लिए मैंने बहुत सारी चीज़ें इंप्लीमेंट की है, काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहा हूँ जिससे कि मैं ईजी तरीके से काम कर पाऊँ। काफ़ी सारे कह सकते हो कि अपने लिए खुद ही टाइमलाइन क्रिएट कर रहा हूँ कि ये काम मुझे इतने टाइम में कंप्लीट करना है, ये चीज़ मुझे इतने टाइम में कंप्लीट करनी है। तो discipline लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी तरीके से ट्रेडिंग के अंदर मैं बात करूँ तो ट्रेडिंग में आप नोटिस करते होंगे मैं खुद में फोकस कर रहा हूँ कि मुझे ज़्यादातर ट्रेड्स जो हैं वो स्विंग ट्रेड्स पे फोकस करना है। आप देख रहे होंगे कि मैंने काफ़ी टाइम से ना यूएसडी आईएनआर के अलावा किसी और में काम ही नहीं किया। रीज़न बड़ा सिंपल है, मुझे दिखाई दे रहा है कि वहां पे मैं प्रॉफिट कमा सकता हूं, मुझे दिख रहा है कि अप ट्रेंड है, ये डाउन ट्रेंड है, तो इसमें ट्रेड लेकर प्रॉफिट बन सकता है। बट खुद को बांधना discipline के अंदर और कुछ दिनों के लिए बांधना, उसके बाद में आपको खुद ब खुद आदत हो जाएगी कि भाई ये चीज मेरे लिए सही है तो मुझे ये चीज करनी चाहिए। कॉमन सी बात आती है। तो आपको भी यही चीजें फोकस करनी है, केवल इन चार चीजों पे फोकस करो कि रिच बनना क्यों है, पहला फोकस। दूसरा फोकस जो पैसा गंवाना है और पैसा कमाना है, कितना गंवाना है कितना कमाना है, अगर ये चीज आपको पहले ही पता लग जाए देन डेफिनेटली वो आपके लिए काफी ईजी काउंट होगा। उसी के साथ में नेक्स्ट बात करें कि आपको क्या चीजें करनी चाहिए, आपके लिए क्या सही है और क्या सही नहीं है, इस चीज को जानना भी आपके लिए जरूरी हो जाता है। प्लस discipline तो सबसे पावरफुल चीज है जो कि आपको रियल लाइफ में भी मदद करेगी और आपको ट्रेडिंग लाइफ के अंदर भी मदद करने वाली है। सो आई विश ये छोटा सा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, क्योंकि मैं समझता हूं कि ट्रेडर बनने के लिए केवल ट्रेडिंग रिलेटेड बातें नहीं, हमें साइकोलॉजिकल चीजें समझना भी जरूरी है कि हमारा नेचर कैसा है, हम किस चीज पर कैसे रिएक्शन देते हैं। ये चीज भी बहुत ज्यादा इंपैक्ट डालने वाली है हमारी ट्रेडिंग स्ट्रैटेजीज के ऊपर। एक ही इंसान मल्टीपल चीजें कर सकता है, बट एक ही इंसान उस चीज को मल्टीपल तरीके से भी कर सकता है, ये जरूरी नहीं होता। इस बात को ध्यान रखो। हो सकता है इस चीज को मैं किसी दूसरे तरीके से करूं और आप इसी प्रॉब्लम को किसी दूसरे तरीके से सॉल्व करें। तो हर इंसान का अपना अपना नजरिया है, उस नजरिए को आप भी देखो कि कैसे काम करना है। अपने आप को खुद से कैलकुलेट करो कि मैं किस चीज में अच्छा हूं, किस चीज में बुरा हूं, एंड उस हिसाब से अपनी साइकोलॉजिकल थिंकिंग को स्टेबल करने की कोशिश करो। एंड अगर आपको किसी को भी कोई क्वेश्चन है तो नीचे मैंने एक फॉर्म फिल करने के लिए दिया है जिसमें कि आप मेरे साथ में सर्वर पे जुड़ सकते हो, डिस्कॉर्ड सर्वर पे, या फिर आप मेरे लिंक के थ्रू वहां पे कंटिन्यू कर सकते हो। एंड मेरा एक पर्सनल नंबर है eight zero seven seven five two one zero four three या फिर nine eight three seven four eight two eight nine zero. इन दोनों में से किसी भी नंबर पे आप हाई करके मैसेज भेज सकते हो अगर आपको किसी को भी कोई क्वेश्चन है। काफ़ी सारी चीज़ें मैं अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे अपडेट करता रहता हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट, आप इजीली उनको एक्सेस कर सकते हैं। आपको हाई करके मैसेज भेजना है, लिख देना है सेव माई नंबर, आपका नंबर सेव कर लिया जाएगा मेरी टीम की तरफ से एंड ईजिली आपको जो भी अपडेट्स होते हैं वो आपको व्हाट्सएप पे सारे दिख जाएंगे।
इसी के साथ आज की वीडियो बंद करते हैं, नेक्स्ट मिलते हैं कल। आई थिंक ट्रेडिंग डे है, तो आई विश जो ट्रेड है वो प्रॉफिटेबल आए और आपको कल शेयर की जाए। आप कहेंगे भाई आपने जो ट्रेड डाली है वो शो क्यों नहीं करते हो? मैं आपको बताता हूँ, मेरा जो डिस्कॉर्ड सर्वर है, जिस सर्वर पर हम काम करते हैं, मैं वहाँ पे चाहता हूँ कि मैं जो ट्रेड डालता हूँ सेम ट्रेड सेम ट्रेड मैं वहाँ पे शेयर कर दूं। और मैंने ये चीज़ कोशिश की थी पहले अपने व्हाट्सअप नंबर के साथ में भी कि भाई जो ट्रेड मैं डालता हूँ मैं तुरंत शेयर कर दूं। हुआ क्या, मैं आपको बताता हूँ प्रॉब्लम कहाँ पे आ जाती है। प्रॉब्लम ये आ जाती है कि मैं अकाउंट हैंडलिंग भी कर रहा हूँ कुछ लोगों की एंड कुछ बड़े अकाउंट्स भी हैंडल कर रहा हूँ जो मैं शो भी नहीं करना चाहता, क्योंकि ये यूट्यूब चैनल मेरे कुछ ऐसे लोगों ने भी देख लिया है जो मेरे जानने वाले हैं, और मैं नहीं चाहता कि ऐसा कुछ फील आए। जो है ठीक ठाक चलने दो, क्योंकि हमें यहाँ पे नॉलेज शेयर करनी है, हम यहाँ पे किसी को चिढ़ाने नहीं आए हैं कि भाई मैं इतना कमाता हूँ, मैं इतना गवाता हूँ, ये चीज़ें दिखाने थोड़ा ना आए हैं। मुद्दा है नॉलेज शेयर करना कि लोगों की लाइफ पर थोड़ा सा भी इंपैक्ट पड़े मेरे कारण, तो आई थिंक वो सबसे बेस्ट चीज़ काउंट होगी कि उसको ये बातें पता लगी कि पैसा कमाने के लिए पैसे से काम कराया जाता है, तो और क्या चाहता है वो। तो कॉमन सी बात है, यहाँ पर हमने क्या कर रखा है, बेसिकली मैंने स्टार्टिंग की कि मैं सारी शेयर करूंगा। हुआ क्या, मान लो कोई 12 बजे एक ट्रेड बनी, मैंने वहां पे 12 बजकर ठीक 12 बजे जैसी मैंने ट्रेड की तुरंत वहां पे मैंने बोला कि बाय पोजीशन बन चुकी है, आप भी बाय ले लीजिए 10 लॉट्स के अंदर, अच्छी बात है, ले लीजिए। अब इनमें से दो तरीके के क्लाइंट आते हैं। देखो मैं अपने discipline को संभाल सकता हूं, दूसरे के discipline को कैसे संभालूंगा, उनको तो अपनी मेहनत खुद से करनी है। मैंने बोला था 10 लॉट, वो इंसान लालच में आके 10 की जगह 50 लॉट में जाता है, ठीक, और उसको फिर नुकसान होगा तो वो फिर वो कहता है अरे नुकसान हो गया, क्योंकि वो उस चीज़ को मैनेज ही नहीं कर पाएगा। अगर 10 लॉट है और नुकसान हो भी जाता है तो मैं हज़ार दो हज़ार नुकसान देखता रहूंगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मुझे पता है कि अपने सपोर्ट पे जाके वापस रिवर्सल कर लेगा। बट जब 50 लॉट होंगे तो वहां पे वही नुकसान 10,000 तक जाएगा, तो कॉमन सी बात है वो इंसान वहां पे देख नहीं पाता, इमोशनली प्रॉब्लम में आ जाता है और वहां पे आके वो कह सकते हैं ना लोज, मनी लॉस होने का उसको जो डर है, वो फियर है, वो आ जाता है, वहां पे वो उस पर हावी हो जाता है। तो पहली प्रॉब्लम तो मुझे ये देखने के लिए मिली कि क्लाइंट जो है वो discipline नहीं रहते। मैं पोजीशन खुद लेता हूं 20 लॉट में, वो सीधा 50 लॉट में बात करता है क्लाइंट। अब मुझे पता भी नहीं है किसने क्या किया है। दूसरा प्रॉब्लम मुझे महसूस हुआ, मैंने 12 बजे ट्रेड डा-, डालने का दिया, मैसेज दिया, मैसेज ही वो 2 घंटे बाद देख रहा है, उसके बाद में वो बेचारा फिर मैसेज कर रहा है हेलो सर, हेलो सर। मैंने कहा क्या हुआ, ट्रेड अब डाल दूं? अब ऐसा एक नहीं होता, कम से कम कह सकते हो मेरा जो मैसेज है 1500 लोग देखते हैं व्हाट्सएप स्टेटस के ऊपर, और वो डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे देखते हैं। 12 बजे डाला तो हो सकता है कोई 2 बजे, कोई 3 बजे, तो वो बार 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 मैसेज आए, मेरा दिमाग खराब हो गया। मैंने कहा ये क्या ड्रामा हुआ। तो इस कारण मैं अपनी इंट्राडे की ट्रेड्स शेयर नहीं करता। हाँ, अपनी जो स्विंग ट्रेड्स हैं और अपनी जो पोजिशनल ट्रेड बोल सकते हो जो ऑप्शन सेलिंग में होती हैं, वो मैं अपने डिस्कॉर्ड सर्वर पे शेयर करूंगा उन सभी लोगों के लिए जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं, जो लर्निंग भी कर रहे हैं। नीचे मैंने उसके लिंक दिया, आप कंटिन्यू कर सकते हैं। एंड लर्निंग के लिए आपको वेबसाइट दी है, वहां से आप कंटिन्यू समझ सकते हैं कैसे काम किया जाना है। तो ये है प्रॉब्लम। अदरवाइज मुझे शेयर करने में कोई भी दिक्कत नहीं आती, मैं अपनी पोजीशन शेयर भी कर दूंगा तो भाई प्रॉफिट तो मेरी जेब में ही आना है, वो बट थोड़ा ना जाएगा किसी के साथ में, ये मुझे पता है। बट मुद्दा है मेरे कारण किसी को नुकसान हो गया तो यार वो मेरे लिए प्रॉब्लम की बात हो जाएगी, मुझे खुद गंदा फील होगा कि यार मेरे कारण इस इंसान को नुकसान हुआ विदाउट एनी रीजन। रीजन के साथ नुकसान हो तो माना जा सकता है, चलो नुकसान हो गया हो गया यार, सब गलती करते हैं, बट बिना रीजन के चढ़ावा चढ़ जाए तो आई थिंक वो तो गलत बात है। तो इसलिए मैं किसी को ऐसे शेयर नहीं करता। इंट्राडे ट्रेड तो कभी भी शेयर नहीं करता, क्योंकि इंट्राडे के लिए लगता है, कह सकते हो पेशेंस, discipline, आपके माइंड में स्टेबिलिटी होनी चाहिए और अकाउंट में फंड भी होना चाहिए। ऐसा नहीं आप ट्वेंटी थाउजेंड के फंड के साथ में सीधा टेन लॉट में एंट्री कर लेते हो कि टेन लॉट में सर ने बोला है भाई तुम्हारा ट्वेंटी थाउजेंड है, मेरे अकाउंट में साला बीस लाख रुपए पड़े हैं, तो टेंशन की बात मुझे तो नहीं होगी ना, आपको तो हो जाएगी ना। उस बात को समझो, ये चीज़ ज़रूरी हो जाती है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर। कल ट्रेडिंग डे है, देखते हैं ट्रेडिंग डे पे क्या रिजल्ट्स आते हैं, ठीक है।